तिवारी, क्या shiv sena Uddhav thackeray गुट के सामने भी यही समस्या है क्या? शामिल होना पड़ेगा क्या congress में चुनाव के बाद?
देखिए, मैं मैं आलोक जी से एक बात पूछना चाहता हूं और बृजमोहन श्रीवास्तव जी को भी मैं ऐड करना चाहता हूं कि 48 में से 48 सीटें ये जीत रहे हैं और मैं एक ऐसा आदमी हूं कि जो पिछले एक साल से कह रहा हूं कि maharashtra के अंदर जिस प्रकार से पार्टियां तोड़ी गई, जिस प्रकार से सरकार गिराई गई, जिस प्रकार से जो कोर इशू है maharashtra के, जो किसानों के इशू है, जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था के इशू है, बेरोजगारी के इशू है, इस पर नजरअंदाज किया गया। इसलिए जो लोगों की नाराजगी है, तो maharashtra से एनडीए को एक भी सीट चुन के नहीं आ रही है। और मैंने ये भी कहा था, एक भी सीट जिसमें चार ही सीटें अभी ये मोजरे हैं, नितिन गडकरी, पंकजा मुंडे, पूना की सीट और पीयूष गोयल की। तो मैं ये बता रहा हूं कि ये चारों सीटें पानी में गई है और इन, ये आखिरी सीट जो पीयूष गोयल की थी,
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
पंतप्रधान अपनी बहुत जोर लगा रहे हैं, लेकिन पंतप्रधान यहां पर बचा नहीं पाएंगे। अगर मैं राजनीति छोड़ने की बात करता हूं तो Manak Gupta, आलोक, Ajay Alaok और बृजमोहन श्रीवास्तव के बाद बोले कि यहां पर इंडिया गठबंधन एक भी जीतता है तो ये सभी सार्वजनिक जीवन में
बहुत बढ़िया Ajay Alaok, चुनौती स्वीकार करिए, करिए चुनौती स्वीकार Ajay Alaok. किशोर तिवारी तो साफ साफ कह रहे हैं BJP की एक भी आई तो राजनीति छोड़ देंगे, आप भी कह दीजिए Ajay Alaok.
अभी कह दीजिए ना, जो आपके पास इतना कॉन्फिडेंस है।
तो वो तो, वो तो, वो तो ये क्या छोड़ेंगे राजनीति, राजनीति तो Udhav thackeray की छूट जाएगी। मैं, मैं एक मिनट किशोर जी, राजनीति तो Udhav thackeray और shiv sena यूबीटी खत्म हो जाएगी, कहानी खत्म।
नहीं नहीं, आप जवाब दीजिए तो बोलिए ना क्या।
अब दूसरी बात करते हैं। सबसे पहली बात, एक मिनट, एक मिनट किशोर जी, किशोर जी बात सुनिए ना, आपको थोड़ा, थोड़ा सा याददाश्त ताजा करता हूं। सबसे पहले कि Udhav thackeray की सरकार गिराई नहीं गई थी, Udhav thackeray ने इस्तीफा दिया था, जिसपे शरद पवार ने नाराजगी व्यक्त की थी कि Udhav ने इस्तीफा क्यों दिया, इस्तीफा नहीं देना चाहिए था, विधानसभा में जाते बहुमत का फेस करते, हिम्मत नहीं थी, थर-थरा गए, इस्तीफा देके भाग गए।
रण में आने का हिम्मत नहीं है और रण जीतने का प्रण प्रण पहले ले लेते हो। वही हाल है, congress के साथ संगति का असर हो गया है, बाला साहेब का असर तो खत्म हो गया ना।
अरे नरेंद्र वर्मा और बृजमोहन श्रीवास्तव बताएंगे कि सरकार कितने करोड़ में गिराई गई।
रण आके लड़ते सामने से पहले, भाग गए हाउस से, हाउस से भाग गए, हिम्मत नहीं थी। और, और किस मुंह से लड़ेंगे आप, किस मुंह से लड़ेंगे?
अच्छा, अब एक सेकंड, एक सेकंड, Ajay Alaok ने चुनौती स्वीकार नहीं की, एक मिनट बंद करिए, एक सेकंड।
बाला साहब को तिलांजलि दे दी आपने,
Ajay Alaok ने चुनौती स्वीकार नहीं की, बृजमोहन श्रीवास्तव आप स्वीकार करिए, किशोर तिवारी कह रहे हैं करिए, 48 आ रही है ना, बोल दीजिए, अगर एक भी आ गई इंडिया गठबंधन की आप राजनीति छोड़ देंगे, बोलिए।
तो कौन सी चुनौती?
अरे उनको क्यों जुड़ा रहे, वो मेरे मित्र है, वो मेरे।
तो 48 सीटें जीत रहा हूं, हमें राजनीति छोड़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी माणक भाई। और ये बात बिल्कुल बिल्कुल पक्की है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी डाउट किसी को नहीं करना चाहिए।
ओके,
जो जिस प्रकार से चुनाव प्रचार चल रहा है, जिस प्रकार से क्षेत्र की जनता हमारे उम्मीदवारों को हाथों हाथ ले रही है, उनके समर्थन में काम कर रही है, वो अपने आप में एक स्पष्ट संदेश है राजनीति का। पर चूंकि तिवारी जी बहुत वरिष्ठ राजनेता हैं और उन, वो जब कहते हैं किसी बात को तो कहना इसलिए भी पड़ता है कि कई बार अपने दल की बात करना जरूरी होता है, तो वो हकीकत से दूर भी हो सकती है बात। तो मुझे ऐसा लगता है कि तिवारी जी का ये दावा पूरी तौर से सच नहीं है और इस पे कोई ये कभी पूरा नहीं होने वाला।
अच्छा ठीक है, ओके। अब नरेंद्र वर्मा, एक सवाल जो बार बार आपकी पार्टी को लेकर पूछा जाता है, आपके नेता को लेकर, चाणक्य कहा जाता है उनको, 55 साल हो गए राजनीति में, दूरदृष्टि उनकी बहुत आगे तक जाती है। चुनाव के बाद अगर मोदी जी की सरकार आ गई तो कहीं एनसीपी एनडीए में तो नहीं आ जाएगी, आपकी वाली एनसीपी?
<clears throat> मानक जी, मैं आपको कहना चाहता हूं, वो चीज को मैं फिर से दोहरा रहा हूं कि 25 साल पहले जब हम जन्मे थे, congress से अलग हुए, तब से राजनीतिक गलियारों में ये चीजें समय-समय पर आई है कि आदरणीय शरद पवार जी अपनी पार्टी को BJP में मर्ज कर देंगे। 25 साल एक लंबा कार्यकाल होता है। congress इससे पहले एनडी तिवारी, अर्जुन सिंह जैसे दिग्गज नेताओं ने congress छोड़ी, वो वापस congress में चले गए, लेकिन आदरणीय पवार साहब ने अपना अस्तित्व यूपीए में बना के रखा। तीन-तीन केंद्रीय मंत्री, आ, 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 उनके रहे, राज्यपाल उनको मिला। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि 25 साल का कार्यकाल बहुत बड़ा होता है। आने वाले दिनों ये चुनाव तय करेगा। पवार साहब को जो लोग छोड़कर गए हैं, ये पहली बार नहीं हुआ है, ये इसके पहले दो बार हो चुका है। और आप maharashtra का नतीजा देखना, यूपी के बाद का सबसे बड़ा राज्य है, 48 सीटें आती है और ये 48 सीटों में मैं कहता हूं एनडीए से ज्यादा महाविकास आघाड़ी की सीटें आएगी।
मतलब चुनाव तय करेगा ना, आपने संभावनाएं खुली रखी है ना, चुनाव के बाद ही तय होगा ना क्या करेंगे।
आज मानक जी आप ये नोट, देखिए, लोकतंत्र में जो चीजें, कुछ चीजें ऐसी होती है जो चुनाव के नतीजे के बाद बहुत सी परिस्थितियां बदलती है।
हाँ,
लेकिन मैं आपको कहता हूं कि आज तक 25 साल में आदरणीय पवार साहब एक सेकुलर लीडर रहे हैं। उन्होंने हमेशा सेकुलरिज्म को ताकत देने की कोशिश की है।
अरे अरे नरेंद्र जी, अरे नरेंद्र जी, नरेंद्र जी कैसी बात करते हैं।
उन्होंने सेकुलर पार्टियों को एक मंच पर,
2014 में विधानसभा में BJP की सरकार किसने बचाई थी? आपकी पार्टी ने बचाई थी। 2017, 2019 कितनी बार BJP से डील डन हो गई थी, डील डन हो गई थी BJP से, और आप सेक्युलरिज्म की बात कर रहे हैं।
क्यों नहीं, सुन लीजिए, दो हजार, 2014 में हमने बाहर से सपोर्ट maharashtra में दिया था, दिया था क्योंकि BJP, क्योंकि हम चुनाव वापस लादना नहीं चाहते थे लोगों पे, maharashtra की जनता पे, क्योंकि एक चुनाव का अर्थ होता है करोड़ों रुपए का खर्चा और ये लोगों के जेब से जाता है।
अरे हाँ, अरे उसके बाद भी जब अजीत पवार गए थे तीन दिन की सरकार बनाने के लिए, तब भी तो खुद आपकी नेता सुप्रिया सुले ने माना कि हां हमने बातचीत की, उनको परमिशन दी थी पवार साहब ने, बस डील करने की परमिशन नहीं दी थी, उन्होंने अपनी मर्जी से डील कर ली।
जी, उस वक्त, उस वक्त, उस वक्त शरद पवार जी BJP को एक्सपोज करना चाहते थे कि ये BJP वाले किसी भी हद तक, किसी भी हद तक जा सकते हैं सत्ता में आने के लिए।
ओहो <laughs> नहीं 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 Ajay Alaok जल्दी से, Ajay Alaok कुछ कह रहे हैं, जल्दी बोलिए अजय आलोक।
9 राज्यों की सरकारें, 9 राज्यों, 9 राज्यों की सरकारें उन्होंने गिराई।
देखिए मानक, पहली बात कि टू थ्री थ्री टू टू करवा रहे हैं तो हम लोग को समय दिया कीजिए, आप तीनों में ही समय बर्बाद कर दे रहे हैं।
हाँ
मैं कंप्लेन नहीं करता हूं, पहली बार कर रहा हूं।
हाँ बोलिए बोलिए।
दूसरी बात, शरद पवार की एक्सपीरियंस का कोई मुकाबला नहीं है। 55 साल का राजनीतिक अनुभव है, तो narendra modi को उनसे लड़ते हुए 65 साल का अनुभव हो गया, नंबर एक। नंबर दो, हम आज भी उनकी राजनीतिक अनुभव की कदर करते हैं, ममता बनर्जी की भी कदर करते हैं, जिन्होंने प्रेडिक्ट किया कि congress को 40 भी नहीं आएंगी। पवार साहब भी उसी लाइन पे हैं, 40 नहीं आएंगी तो जब तक सब छोटे-छोटे मिलेंगे नहीं तो लोकसभा में विपक्ष का नेता कैसे बनेगा। इसीलिए शरद पवार ने कहा कि लोकसभा में विपक्ष का नेता बनने के लिए 54 की संख्या चाहिए, 55 की संख्या चाहिए, तो सबको मर्ज करना पड़ेगा।
हम्म हम्म
ये तो अपना हश्र खुद जानते हैं, तो उसमें क्या दिक्कत है। तो ये तो बिल्कुल अनुभवी राजनीतिक की सोच है, पवार साहब का सम्मान होना चाहिए।
ओके, टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है। बृजमोहन श्रीवास्तव, बृजमोहन जी को मैं कम टाइम दे पाया। बृजमोहन जी क्या कहना चाह रहे हैं, बोलिए जरा, बताइए। चार फेज के बाद आप कहां पर हैं, एनडीए कहां पर है और पांचवें फेज में कितनी सीटें मिलेंगी? Ajay Alaok कह रहे हैं सरकार बन चुकी, बोलिए।
निश्चित रूप से एनडीए की सरकार बन रही है, इस पे किसी प्रकार का कोई संशय किसी को नहीं रखना चाहिए। वो देश के आगामी प्रधानमंत्री पुनः narendra modi जी है, ये स्पष्ट लिखा हुआ है। इस पे इस, मैं सोचता हूं इस बिंदु पे तो चर्चा करने की जरूरत ही नहीं है। चर्चा इस बात पे होनी चाहिए कि आईएनडीआईए के जो लोग हैं वो आज तक कोई देश के सामने कोई प्रोग्राम क्यों नहीं रख पाए, आज तक वो ये क्यों नहीं बता पाए कि देश के संचालन में उनकी भूमिका क्या होगी, विपक्ष के रूप में भी वो क्या करेंगे आज तक नहीं बता पा रहे। यही तो सबसे बड़े अफसोस की बात है। बल्कि मेरा तो कहना यह कि आईएनडीआईए ने पूरी तौर से देश के लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाने का काम किया है, क्योंकि ना तो उन्होंने कोई अच्छा नेता सामने रखा, ना उन्होंने अपनी पार्टी का कोई प्रोग्राम दिया।
ओके, टाइम खत्म। सुरेंद्र राजपूत 10 सेकंड, 10 सेकंड दे सकता हूं बस। सुरेंद्र राजपूत बोलिए जल्दी।
बहुत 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 शुक्रिया। मैं बृजमोहन जी की बात का जवाब दे रहा हूं। कहते हैं ना कि कांटों से गुजर जाता हूं दामन को बचाकर, फूलों की सियासत से मैं बेगाना नहीं हूं। बृजमोहन जी, चार तारीख के बाद हम देश को एक सशक्त विपक्ष देंगे, एक सशक्त विपक्ष का नेता देंगे जिसका नाम नरेंद्र मोदी होगा और जो पार्टी भारतीय जनता पार्टी का नेता होगा। और जान लीजिए, हम आपको पूरे सम्मान के साथ रखेंगे, संविधान के साथ रखेंगे, लोकतंत्र के साथ रखेंगे और हम आपको बोलने की भी पूरी आजादी देंगे, संसद के बाहर भी और संसद के अंदर भी।
अरे खुद विपक्षी दल मुख्य विपक्षी दल बन नहीं पाते हैं, ये चले विपक्षी बना।
Ajay Alaok 10 सेकंड, Ajay Alaok जल्दी से।
ये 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 कामना
आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए।
ये कामना पूरी नहीं।
अभी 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 नरेंद्र वर्मा, नरेंद्र वर्मा, नरेंद्र वर्मा, नरेंद्र वर्मा को यूपीए की याद आ गई, आईएनडीआईए भूल गए। अभी आपके सामने बोला हम यूपीए में थे, यूपीए में थे, यूपीए में थे, आईएनडीआईए भूल गए।
हाँ
arvind kejriwal को congress रैली का न्योता नहीं दे रही है दिल्ली में, वो अलग समस्या है।
अरे यार एक बात बताइए अजय भाई, आप और आप नरेंद्र मोदी से ही सब सीखते हो
और ये चले बनाने, अरे congress
ओके, टाइम खत्म, बहुत
क्या? कान
शर्म की बात से खाली है।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद, बहुत।
लगा के सब यही देख रहे हो?